नमस्कार, साधना न्यूज में आपका स्वागत है आतो सुर्गा ने सर्मावे, इन पर देव रमन ने आवे, इरो जस नरनारी गावे, धर्ती धोरारी, धर्ती धोरारी, धर्ती धोरारी धोरा की धर्ती से एक एसी सक्सियत, जिन्होंने संपुण विश्व में अपनी अमिट छाब छोड़ी है और कई देशों के लोग जिनको फोलो कर रहे हैं, जिनके एक एक ठुमके के पीछे वो मरते हैं एसे ही व्यक्ति आज हमारे साथ है श्रीमान अजित सिंग जीत तमर साब सर नमस्कार, आपका स्वागत है मेरे स्टूडियो में और आज का जो हमारा ये मिलन है, मैं चाहताओं कि संपूर्ण विश्व में एक एसा उधार्ण बने कि राजस्थान की धरा जो है, इस धरा की जो संस्कृती है, साहित्य है, जीवन शेली है उसको ले करके आप अपना परिचा दीजिए खमागणी, मैं अजीत सिंग तमर, राजस्थान के एक छोटे से गाउं से माउंडा कला जैसे कि अभी जनरेशन आगे भाग रही है, तो मैंने एक कदम पीछे लेके, थोड़ा अपनी संस्कृती को साथ में लेके, थोड़ा दोडने की सोची है और उस दोडने में आप सब का और राजस्थान का अपने देश का बहुत ज़्यादा साथ मिला है और वो दोड़ा किस वज़े से कि क्योंकि मैं अपने कल्चर, अपने ट्रेडिशन को साथ में लेके चला और आप लोगों ने नित्ति के जरिए, घूमर जो डांस है उसके जरिए और अपना राजस्थानी देशी डांस के जरिए और लोगों ने इतना प्यार दिया कि जैसे कोई मौडरन को भी नहीं देता मौडरन जो आज कल सब उसके पीछे पागल हो रहे हैं वैसे तो ये एक छोटा सा अधीद सिंग जो कहीं चुपा हुआ था आप लोगों ने इसको लेकिन सब हमने सुना कि आपकी बहुत मजाक उड़ाई गई आपके बहुत लोगों ने हसी उड़ाई आपको जब सामने देखते थे तो लोग यूँ इशारा करते थे कि ये वही व्यक्ति जो नासता रहता है डांस करता है पता नहीं कैसे इसका केरियर बनेगा और आज वही लोग आपको सेलूट करते हैं तो क्या संदिश देना चाहेंगे ऐसे हमारे कई सारे आर्टिस्ट जो निराश होकर के बेड़ जाते हैं कि बिलकुल सुरुवात कोई भी किसी भी काम की सुरुवात हमेशा ही कठनाई भरी रहती है अगर आपका गोल का एक लेवल सेट है तो और चाहे वो कोई भी फिल्ड हो जैसा कि नर्त्य एक फिल्ड हो गया जिसमें अपने राजस्थान में तो आपको पता ही है कि नर्त्य में तो ज्यादा उसको कोई प्रोफेशन नहीं मानते पहले अब आज कल तो जनरेशन थोड़ी समझने लगे तो वहोत ही कठिनाई योगा सामना देखने को लिए मिला था लाइक की ऐसे शब भांड है जद चाल करता हो तो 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 जे यूए जद फांड है यह जद बाद है इसलिए नाच के बर्बाद हो रह है कुद भी बरबाद हुएको गो गराला का फीसा वरबाद कर गो और खर्टम आपने बहुत बड़ी उपलब्दी है तो इस अनाते में एक बात आपसे पूछना चाहूँगा कि कला जगत में हमर जो आज की कला क्षेतर में करने वाली जो काम करने वाली जो पीडिया है वो जैसा भी है मैंने पूछा कि निराश हो रही है उनको कैसे मोटिवेट करना चाहेंगे आप कला जगत में महनत बहुत कर रहे हैं बहुत महनत कर रहे हैं लेकिन उनको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा मैं कि महनत दो-पांच साल करके मत छोड़ो जैसे आप किसी और फिल्ड में भी आप किसी और को देखो तब आपको पता चलेगा कि वो एक अच्छे मुकाम एक अच्छे अर्निंग सोर्स मान लो जी आज की यूद के लिए टार्गेट रहते हैं या एक अच्छा नाम उसके लिए समय देना पड़ता है किसी भी फिल्ड को अनवरत रहना पड़ेगा बिल्कुल और आपको उस चीज में पारंगत होना पड़ता है तब वो चीज आपको रिटर्न बैक देगी बिल्कुल बिल्कुल तो अगर यूवापेडि अगर आपको खुद को डी मोटिवेट समझे कि यार में तो हूनी रहा कुछ तो आप सिर्फ ये समझना कि अभी आप उतने पारंगत हुए नहीं अभी आपको और कुछ सीखना बाकी है अब वो क्या सीखना बाकी है वो यूवापेडि बहुत आजकल की बहुत जरिये है गूगल है यूट्यूब है बहुत से जरिये है और तो उनसे या फिर अपने आ उधान में बढ़ना ही अपना काम है तो यह जो काम करने की जो शेही है कहां से मिलती इतनी ताकत आपको पेशन्स जो है वो एक ताकत है और मैं हमेशा बोलता हूं जब मैं क्लास लेता हूं तब हम मुझसे पूछते कि सर आपको गुसा क्यों नहीं आता मेरी ओनलाइन वोक में समय देना पड़ेगा और वही चीज आपको मजबूत बनाती है आप सीखते सीखते जब कठनाईयों को पार करते वे खुद को देखते हो तो अगर आप टूट गए तो फिर टूट गए उससे एक कतम और आगे बढ़ गए और सीखते हैं गूमर अनृत्य महिलाओं का है और महिलाओं की जो ठूमके पुरुष लगाता है तो दुनिया तो हसेगी क्या फील होता आपको उस समय बिल्कुल मैं भी अगरी हूँ घूमर नित महिलाओं का है और जनाना दरबार में होता था पहले बिल्कुल मैं भी अगरी हूँ लेकिन एजे गुरु अगर कोई उस अध्यन करके आया है टेक्निकली अगर सिखाए और ये अब मुझे खुद मेरे जो इतनी लोग जो है जुड़े हूँ है वो खुद बोलते हैं कि आप जो इतना डीपली टेक्निकली सिखा रहे हो तो जरूरत थी कल्चर को की कोई प्रोफेशनल आके उसको सिखाए तो अब उसका तो ये मेरे माइंड में रहता है कि हाँ टेक्निकली अपना कल्चर क्या है फॉलो बाइफॉलो है अपना जो हमेशा कल्चर होता है उसमें कोई टेक्निकली कोई भी चीज़े आर्ट हो कोई भी चीज़े हम करते हैं फॉलो बाइफॉलो इसको देखके किया फिर उसने नहीं दिखे मैं अपने ही कल्चर को टेक्नीकली जो आज की यूथ को जरूरत है यूथ नहीं सिखेगा आपको फॉलो बाइ फॉलो करके क्योंकि यूथ अभी मॉडनाइज चीजों पर जादा अट्रैक्ट हो रहा है तो अगर उनको ही प्रॉपर टेक्नीकली बता दी जाए क कोई चीज तब यूथ अट्रैक्ट होगा स्लाइक कियार यह तो मेडिटेशन है गूमर तो माइंड का पजल्ड गेम है आप अपने लेग्स को जिग-जग रखो मिलेग्स की स्पीड फॉर है आपके हाथों की स्पीड को आपको कंट्रोल करना अपनी नर्वा सिस्टम को कं बहुत ही नेक्स लेवल की टेक्नोलोजी है गूमर के अंदर बहुत वक्त किया मैं इसमें लचिलापन है इसकी तपस्या को लेकर के हम थोड़ा सा और जानना चाहेंगे योगा योगा से होगा सब कुछ तो योगा तो जो हमारे बोड़ी की फ्लेक्जिबिलिटी और उसकी चाम बनाए रखना और बहुत जरूरी है और इनसान को करना चाहें बहुत आप अंतरास्ट्री इस तरफ के ख्याती प्राप्त हैं और यह जो ख्याती आपको मिलिये तो मैं समझता हूं यह राजस्थान का और को यह देश का गौरव है कोई ऐसी आप संस्मन ऐसा बताना च स्टूडेंट्य ना काफी ज्यादा प्रचलित है वह बमनें और हमारे कालवल्यम नृत्य को राजस्थान मतलब राजस्थानी न ओन फॉर क्या बात कर रहें जी फॉर्णर्स फॉरंड में सिखाते है तो जो भी 15-16 जन है फिनलेंड में है यूसे में है जर्मनी में है काफी जो 15-16 जन है वो अबी मेरे घूमर के स्टुडेंट्स है वो घूमर टेकनिकली सीख रहे तो जब उन्होंने starting में मुझसे सिखा कि sir घूमर हमने बहुत अपने राजस्थान में वरियेशन हमारी आपनी बासा में हैं मेरी थोड़ी अलग्ट होना होगी आप भी थोड़ी अलग्ट होना होगी तो वैसे ही हर tradition में भी थोड़ा थोड़ा difference मिलता है बड़ टेक्निकली चीज उनको जब मिली तो उन्होंने बोला कि sir ये magic है sir ये dance form जो घूमर है ये classical के level का टकर देने वाला dance form है और क्यों इतना वो नहीं था और अब वो सिखा रहे हैं घूमर भी अपने students को foreigner students को और वो उन्होंने ही मिर को बोला sir it's like a meditation pure meditation है ये वो तो और माइंड गेम और माइंड चैलेंज और आपके control और बहुत सारी चीज है तो ये उन्होंने मेरे को खुझ से जितने भी है एक से दूसरे को circle बताया अब मेरे पास बहुत सारी foreigner students है जो भी सीख रहे हैं कई फिल्मों से आपके पास offers आ रहे हैं और काफी ऐसे आपके पास मोके आ रहे हैं जो आभी आप इग्नोर कर रहे हैं ऐसा कुछ हमने सुना है इग्णोर तो नहीं, जैसे मैंने फिल्म में तो किई है, तुमबाड मुवी मैंने की है, तुमबाड बॉलिवूड मुवी है, उसमें हस्तर जो क्रिएचर था, तुमबाड वन उफ दे बैस होलोग मुवी, उस समय पता नहीं था, मुझे हस्तर क्रिएचर, वो मैंने प्ले किया है उसके अंदर मेरा फ्लेक्जिबलिटी बेस्ट मैंने पहले उसमें कॉंट्रोर्शन करता था उसके बाद मैं कुछ आइड़ भी किया है मैंने एक लाइब बोई काइड़ भी किया है तो अभी देखिए जब तक कोई चीज़ अपने प्लान जो आपने प्लान जो कहीं आपने एक रखा हुआ है या फिर मैं यूं कहूं कि ऐसे कई सारे आर्टिस्ट हैं जिनको मंचने मिलता है तो उसको लेकर के कुछ फ्लानिंग आपकी डवलप्मेंट के हिसाब से बिल्कुल सबसे पहले तो जैसा क्योंकि मैं मुंबई में जैसे मैंने इंडियास गाइड़ टेलेंट सेमी फाइनलिस था मैं सीजन फॉर का तो वहां पे जितने साल मैं रहा पाच्छे साल जो मैंने देखा वहां पे और जितना बड़ा अपना राजस्थान है तो हमारे रास्थान में टेलेंट का तो कमी है यह नहीं तो मैं सोच रहा हूं कि रास्थान के लिए शाइद रियालेट इशों कुछ कुछ सोचा जाए या फिर ऐसा कुछ ना कुछ रास्थान के लिए सोचा जाएगी रास्थान के जो यूवा है जिनको अभी प्लेटफॉर्म नहीं मिला तो कुछ ऐसा कुछ प्लान करने का है जरूर बट कब तक हो जे वह सा पेपर वर्क पहर तो आप भी टेलेंट के अख अगले चर्ची चहरे में हम पुने मिलने वाले इसे के साथ नमस्कार वंदे मातरों